हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा सच्ची कहानी पर बनी एक स्पेनिश मूवी सेल नंबर 211 को, जो 2019 में आई थी। इस मूवी की कहानी देखकर आपको लगेगा ये सब मूवी में ही हो सकता है, असलियत में नहीं, लेकिन यकीन मानिए ये सच में हुआ था। अगर रेटिंग की बात की जाए तो इसे क्रिटिक्स की तरफ से बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था और ऑडियंस ने भी इसे बहुत ज्यादा पसंद किया है। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम एक कैदी को देखते हैं जो एक प्लास्टिक के टुकड़े को लाइटर से गर्म करके शार्प कर रहा था। फिर सिंक के पास खड़े होकर वो अपने दोनों हाथों की नसें काट लेता है। अगले दिन जेल का गार्ड, जिसका नाम अरमांडो है, एक नए गार्ड जुआन को जेल के नियम समझा रहा था। जुआन कल से जॉब ज्वाइन करने वाला था, लेकिन वो एक दिन पहले ही जेल देखने आ गया। अरमांडो बताता है कैदियों को उनके सेल में ले जाने से पहले उन्हें पूरी तरह चेक किया जाता है और उनके सामान को जमा कर लिया जाता है। जुआन को जेल का टूर कराने अरमांडो के साथ एक और गार्ड जर्मन भी आया था। जेल के अंदर जाते हुए जुआन को पता चलता है जेल के अंदर आने से पहले कैदियों के जूतों की लेस भी निकाल ली जाती है। दोनों गार्ड जुआन को नसीहत देते हैं कि वो कभी जेल में ना डरे। दोनों गार्ड जुआन को पूरी जेल घुमाकर उसे जेल के तौर तरीकों के बारे में बता रहे थे, जैसे वहाँ एक यार्ड सुबह नौ बजे कैदियों के लिए खुल जाता है जहाँ वो सॉकर खेलते हैं। वो गार्ड जुआन को जेल में हर तरह के सामान की स्मगलिंग के बारे में बताते हैं और ये सब कैदी तब तक ही शांत रहते हैं जब तक वो उन्हें बड़े कैदियों से दूर रखते हैं। फिर वो जुआन को स्पेशल सर्विलियंस एरिया दिखाते हैं जो हाई लेवल कैदियों के लिए थी, जिन्हें डीडीएस कहते हैं। साथ ही वो जुआन को एक स्ट्रिप नाम का एरिया दिखाते हैं जो किसी भी डीडीएस को खुली हवा लेने के लिए एक लौती जगह थी। अगर उन हाई लेवल कैदियों को आम कैदियों के साथ रखा जाए तो जेल में लड़ाई होती है। अगर कोई डीडीएस कैदी किसी गार्ड पर हमला करता है तो उस पर कोई एक्शन नहीं लिया जाता, उल्टा इससे बाकी कैदियों के बीच उस डीडीएस कैदी का रुतबा बढ़ जाता है। इतने में वहाँ जूलियन नाम का एक और गार्ड आता है। वो अरमांडो से जूलियन को थोड़ा कम डराने कहता है। इतने में दूसरा गार्ड कैदियों की बनाई एक गन दिखाता है जो किसी मस्कट से भी ज्यादा खतरनाक थी। कैदियों ने उस खतरनाक हथियार को सिर्फ पाइप और स्प्रिंग की मदद से बनाया था। ये देखकर जुआन के मन में सवाल उठता है, ये कैदी ये सब सामान लाते कहाँ से है, क्योंकि जेल में आने से पहले कैदियों का सारा सामान जब्त कर लिया जाता है। वो गार्ड जुआन को बताते हैं इन कैदियों को कुछ सामान विजिट के दौरान उनके फैमिली मेंबर और कुछ सामान गार्ड खुद कैदियों को देते हैं, क्योंकि जेल के अंदर की जानकारी के लिए उन्हें कुछ कैदियों की जरूरत पड़ती है। अब अरमांडो जुआन को अपाचे नाम के एक कोलंबियन कैदी के बारे में बताता है जो उनका खबरी है, जिसकी दी गई जानकारी की वजह से उन्हें वो पाइप वाली गन मिली। गार्ड जानकारी देने के बदले अपाचे को जेल में थोड़ी मनमानी करने देते हैं। अरमांडो जुआन को बताता है वो कभी किसी कैदी पर भरोसा ना करे और वो हमेशा उनकी आंखों में आंखें डालकर बात करे। कैदियों को कभी लगना नहीं चाहिए कि वो डरा हुआ है। तभी सीलिंग का एक टुकड़ा टूटकर नीचे गिरता है। आवाज सुनकर जूलियन वहां आता है। पहले लगता है सब ठीक है, लेकिन मलबे से जुआन के सिर में चोट लग गई थी। उसके सिर से खून निकल रहा था।
एकदम से सिर में लगी चोट से जुआन बेहोश होने लगता है। अब जल्दबाजी और हड़बड़ी में गार्ड जुआन को खाली पड़े सेल नंबर 211 में ले जाते हैं। अब हमें मलबा गिरने के पहले का सीन दिखाया जाता है। मलामांद्रे जो एक डीडीएस है, वो उसी स्ट्रिप पर टहल रहा था। उस समय जूलियन उसका गार्ड था। वापस आने पर जूलियन मलामांद्रे को रोज की तरह हथकड़ी पहना रहा था। तभी जूलियन को वो आवाज सुनाई दी। वो भागकर जुआन और बाकी गार्ड्स के पास गया, लेकिन इतने में मलामांद्रे मौका देखकर अपने मुंह से एक औजार निकालकर अपनी हथकड़ी खोल लेता है। जूलियन के वापस आने पर वो जूलियन को चोक करके बेहोश कर देता है। दूसरी तरफ वो लोग जुआन को सेल नंबर 211 में ले आए थे। अरमांडो जर्मन से जूलियन के लिए डॉक्टर बुलाने भेजता है। साथ ही जुआन को बेहोश होने से रोकने के लिए उससे लगातार बात कर रहा था। तभी जर्मन आकर अरमांडो को बताता है जेल ब्रेक हो गया। अरमांडो जुआन को यहाँ छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन उनके पास कोई और रास्ता नहीं था, वरना वो खुद मारे जाते। इसीलिए उन्हें जुआन को छोड़कर वहां से जाना पड़ता है। अगले सीन में हम देखते हैं कैदियों ने पूरी जेल पर कब्जा कर लिया है। सारे कैदी जेल में हर चीज तोड़ रहे हैं और पेट्रोल बम बनाकर पुलिस कर्मियों पर फेंक रहे हैं। दूसरी तरफ अरमांडो और जर्मन किसी तरह बचकर सेफ जगह आ गए थे। वो एक सीनियर गार्ड उतरीला के साथ कंट्रोल रूम से अंदर चल रहे रैम्पेज को देख रहे थे। वो दोनों उतरीला को बताते हैं उन्होंने सिक्योरिटी एरिया सील कर लिया है। जूलियन बाहर नहीं आ पाया क्योंकि उसे मलामांद्रे ने पकड़ लिया था। उन्हें समझ में आ गया था अब वो लोग बहुत बड़ी मुसीबत में हैं। उतरीला कहता है उन्हें सबसे पहले मलामांद्रे को लोकेट करना होगा, क्योंकि उतरीला को लग रहा था जेल ब्रेक के पीछे मलामांद्रे का ही हाथ है। मलामांद्रे ने दो लोगों को हॉस्टेज भी बना लिया है। दूसरी तरफ सेल नंबर 211 में बेहोश पड़े जुआन के पास एक रिलेचस नाम का कैदी पहुंचता है। वो जुआन को थप्पड़ मारकर जगाता है और उससे पूछता है वो यहाँ कहाँ से और कब आया, लेकिन जुआन को यहाँ कुछ समझ नहीं आ रहा था। वो बहुत ज्यादा हैरान और डरा हुआ था। अब उसे कोई भी जवाब ना मिलने पर वो जुआन को सेल में बंद करके कहीं चला जाता है। जुआन को सुनाई देता है बाहर कैदी गार्ड्स को गालियां दे रहे हैं। तब उसे समझ में आता है जेल ब्रेक हो गया है और वो कैदियों के बीच फंस चुका है। अगर कैदियों को पता चला वो भी एक गार्ड है तो वो उसे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। दूसरी तरफ अरमांडो वार्डन को जुआन के बारे में बता रहा था। वार्डन को पता चलता है जुआन की ज्वाइनिंग कल थी, लेकिन वो जेल देखने एक दिन पहले आ गया। ये आइडिया उसे अरमांडो ने ही दिया था। इस तरफ अपनी जान बचाने के लिए जुआन को कैदियों की तरह दिखना था, इसीलिए वो जल्दी जल्दी अपने जूतों की लेस निकालता है। फिर अपने सारे आइटम्स जैसे उसका पर्स, उसकी बेल्ट, सब चीजों को छुपा देता है। वो अपनी वेडिंग रिंग उतारता है, तभी वहाँ रिलेचेस और पिंचो आ जाते हैं। फिर उसे बाहर ले जाते हैं। जुआन को सेल से बाहर जाते हुए कंट्रोल रूम से गार्ड्स देख रहे थे। दोनों कैदी जुआन को बेसमेंट में लेकर जा रहे थे। दूसरी तरफ कंट्रोल रूम में उन गार्ड्स को पता चलता है कैदी एक एक करके सीसीटीवी कैमरा तोड़ रहे हैं। उतरीला वार्डन से कहता है कि उन्हें जेल के अंदर जाकर हमला करना होगा, लेकिन वार्डन स्वाट टीम के आने तक रुकने कहता है। उतरीला से पता चलता है दो साल पहले कैदियों ने एक गार्ड को मार दिया था। उतरीला वार्डन से कहता है कि उन्हें उनके इमरजेंसी हथियारों का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन वार्डन कहता है वो हथियार सिर्फ सेल्फ डिफेंस के लिए है, इसीलिए वार्डन इंतजार करने कहता है। दूसरी तरफ रिलेचेस जुआन को मलामांद्रे के पास लेकर आता है। मलामांद्रे।
उसकी तरफ सिगरेट का पैकेट फेंक कर पूछता है वो कहाँ से आया है। जुआन उसे दिखाने की कोशिश कर रहा था वो भी एक कैदी है। वो मलामांद्रे को बताता है वो सेल नंबर 211 से आया है, लेकिन मलामांद्रे को पता था सेल नंबर 211 तो खाली था। साथ ही वो जुआन के सिर से बह रहे खून के बारे में पूछता है। जुआन पूरे कॉन्फिडेंट के साथ मलामांद्रे को जवाब देता है कि वो हाल ही में सेल नंबर 211 में आया है। मलामांद्रे समझता है जुआन का सिर गार्ड्स की पिटाई से फूटा है। मलामांद्रे के पूछने पर जुआन बताता है उसे खून करने के जुर्म में 19 साल की सजा हुई है। लेकिन जुआन को देखकर मलामांद्रे कहता है शक्ल से वो खूनी नहीं लगता, लेकिन जुआन उसे भरोसा दिलाने के लिए कहता है उसने मर्डर किए है और वो ऐसा दोबारा भी कर सकता है। लेकिन मलामांद्रे को अभी भी भरोसा नहीं होता। अब थोड़ा रफ दिखने के लिए जुआन मलामांद्रे से बदतमीजी करता है। ये बात सुनकर सभी कैदी हैरान होते हैं, लेकिन जुआन को मलामांद्रे के बारे में कुछ पता नहीं था, इसीलिए वो जुआन की बात का बुरा नहीं मानता। अब थोड़ा मजाक करने के बाद मलामांद्रे जुआन को उसके कपड़े उतारने कहता है। जुआन इसकी वजह पूछता है, तब मलामांद्रे कहता है क्योंकि यहाँ उसका हुक्म चलता है। अब जुआन को मजबूरन अपने कपड़े उतारने पड़ते हैं। मलामांद्रे ने जुआन के कपड़े इसीलिए उतरवाए थे क्योंकि वो देखना चाहता था कि जुआन के पास कोई हथियार तो नहीं। जुआन को नंगा देखकर सारे कैदी उसके मजे लेने लगते हैं। अब मलामांद्रे को यकीन हो गया था कि जुआन भी एक कैदी है। अब जुआन बेसमेंट से ऊपर आ रहा था। उसे दिखाई देता है कैदी सीसीटीवी कैमरा तोड़ रहे हैं, लेकिन जुआन उन्हें कहता है उन्हें एक कैमरा छोड़ देना चाहिए। उसके बीच में बोलने से कैदी एकदम से शांत हो जाते हैं क्योंकि यहाँ सिर्फ मलामांद्रे का हुक्म चलता है। लेकिन जुआन कहता है निगोशिएट करने के दौरान पुलिस उन्हें देख सके, चाहे तो वो उस कैमरा को कवर कर सकते हैं। और सरप्राइजिंगली मलामांद्रे जुआन की बात से सहमत था। अब जुआन के कहने पर मलामांद्रे लॉबी के सीसीटीवी कैमरास को छोड़ देता है। दूसरी तरफ कंट्रोल रूम में पुलिस वाले ये सब देख रहे थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था जुआन वहाँ क्या कर रहा है, लेकिन तभी जुआन उस कैमरा को कपड़े से ढक देता है। ये देखकर अरमांडो समझ जाता है ये जुआन का एक मैसेज है कि उसने सारे कैदियों का भरोसा जीत लिया है। वो कैदी समझ रहे हैं जुआन भी एक कैदी है। मलामांद्रे को देखकर समझ में आता है वो जुआन से काफी इंप्रेस है। अब वार्डन सारे गार्ड को समझाता है कि इस रूम के बाहर किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि जुआन भी एक गार्ड है। अब मलामांद्रे जुआन को एक रूम में लेकर जाता है जहां उसने जूलियन को बांध रखा था। वो समझ रहा था जूलियन ने ही जुआन को पीटा होगा, लेकिन जुआन कहता है ये वो गार्ड नहीं है जिसने उसे पीटा था, और जूलियन भी उन्हें नहीं बताता कि जुआन भी एक गार्ड है। अब मलामांद्रे जुआन के पास मोनाको नाम के आदमी को बुलाता है। जूलियन ने उसे अपने चार पांच साथियों के साथ बहुत परेशान किया था, यहाँ तक कि उन्होंने मोनाको को 20 दिन के लिए आइसोलेशन सेल में फेंक दिया था। मलामांद्रे मोनाको को जूलियन के साथ अपना पुराना हिसाब बराबर करने रूम में अकेला छोड़कर बाहर आ जाता है और ना चाहते हुए भी जुआन को भी उसे अकेला छोड़कर बाहर आना पड़ता है। उनके बाहर आते ही जूलियन के चिल्लाने की आवाज आती है। बाहर आते ही मलामांद्रे जुआन से पूछता है उसकी लिटरेचर कैसी है। दूसरी तरफ स्वॉट टीम जेल को चारों तरफ से घेर रही थी।
अरमांडो और उतरीला छत पर खड़े थे। अरमांडो किसी से फोन पर बात कर रहा था। यहाँ पता चलता है मीडिया में जेल ब्रेक की न्यूज लीक हो चुकी है। वार्डन भी वहाँ आता है। दरअसल हाई अथॉरिटीज चाहती है ये सब जल्दी खत्म हो जाए। उन्होंने कैदियों से बात करने किसी को भेजा भी नहीं, उन्होंने सिर्फ स्वॉट टीम को भेजा है क्योंकि उन्हें डर है कि कहीं दस साल पहले की तरह जेल में दंगा ना हो जाए। लेकिन जेल में तीन बहुत खास कैदी है जिनके बारे में हाई अथॉरिटीज को पता होना चाहिए। सेल नंबर चार के कैदियों को कई सारे मर्डर और हमलों के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था, लेकिन असल में ये कहानी सरकार ने बताई थी। लेकिन असलियत में ये तीन कैदी दुश्मन देश के आतंकवादी थे। वो तीनों ईटीए नाम के आतंकवादी संगठन के मेंबर है। उन तीनों में से एक को लग रहा था अगर वो वहां से नहीं भागे तो उन्हें मार दिया जाएगा। वो तीनों एक दूसरे से बर्क लैंग्वेज में बात कर रहे थे। तभी तीनों को लेने टेचुला एक आदमी के साथ आता है। वो उन तीनों को मलामांद्रे के सामने लॉबी में लेकर आते हैं। मलामांद्रे कैमरा से कपड़ा हटवाता है। वो पुलिस ऑफिसर को दिखा रहा था उसके पास अब तीन हॉस्टेजेस है। तभी कंट्रोल रूम में अलमांजा नाम का एक ऑफिसर आता है। उसे हाई अथॉरिटीज ने निगोशिएशन करने भेजा है। उन तीनों को देखकर अलमांजा मलामांद्रे का ये मैसेज समझ गया था। वार्डन बताता है उन्होंने कैदियों को कांटेक्ट करने वॉकी टॉकी दिया है, लेकिन कैदियों ने अभी तक उनसे बात नहीं की। उन तीन कैदियों को पकड़कर मलामांद्रे पुलिस को दिखाना चाहता था उसका पलड़ा भारी है। मलामांद्रे अब बाकी कैदियों को चिल्ला चिल्ला कर बता रहा था कि अब उनकी मांगे अथॉरिटीज को माननी ही पड़ेगी क्योंकि उनके पास वो तीनों कैदी है। मलामांद्रे की ये स्पीच सुनकर सारे कैदी चेयर करने लगते हैं। थोड़ी देर बाद पुलिस ऑफिसर मलामांद्रे की दस साल पुरानी जेल ब्रेक की एक वीडियो देख रहे थे जिसमें उसने एक गार्ड को चाकू घोंपकर मार दिया था। उन पुलिस वालों को अच्छी तरह पता था मलामांद्रे के पास खोने के लिए कुछ नहीं, क्योंकि उसे पता है वो जेल से कभी बाहर नहीं निकल पाएगा। अब अलमांजा उन ईटीए मेंबर की फाइल पढ़ रहा था जिससे पता चलता है उन ईटीए मेंबर को इस जेल में बस एक दिन पहले लाया गया था। आज उन तीनों को सेल ब्लॉक से दूसरी जगह ट्रांसफर करना था और जेल ब्रेक भी आज ही हुई है। ये कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता। अलमांजा को लगता है मलामांद्रे को उन तीनों कैदियों की इन्फॉर्मेशन पहले से ही मिल गई होगी। ये किसी अंदर के आदमी का काम है। उतरीला को कोनेजो नाम के कैदी पर शक था क्योंकि उसका सेल मलामांद्रे के बगल में था, इसीलिए उतरीला को उस कैदी से पूछताछ करनी थी। अरमांडो बताता है कोनेजो के पेट में चोट लगी है, इसीलिए इस समय वो जेल के हॉस्पिटल में है। अब उनके पास कोई और रास्ता नहीं था, इसीलिए वार्डन उतरीला को पूछताछ करने की परमिशन दे देता है। लेकिन जाने से पहले वार्डन उतरीला को थोड़ा ख्याल रखने कहता है क्योंकि उतरीला एक सख्त ऑफिसर है। अब अलमांजा जुआन की वाइफ के बारे में पूछता है। दूसरी तरफ इन सबसे बेखबर एलिना शॉपिंग करने मार्केट में आई थी। इस तरफ जेल में मलामांद्रे जुआन से एक कागज पर अपनी डिमांड लिखवा रहा था। यहाँ पता चलता है मलामांद्रे के लिए लॉयर अपॉइंट किए गए थे, लेकिन मलामांद्रे को जेल से बाहर आने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन जुआन को मलामांद्रे के इतना करीब देखकर टेचुला बिल्कुल खुश नहीं था। मलामांद्रे को जुआन की हैंडराइटिंग भी बहुत पसंद आई थी। जुआन ने पोस्ट ऑफिस में नौकरी करने के लिए पढ़ाई की थी। अपनी डिमांड में वो लोग मेलिंगो नाम के सुपरवाइजर को हटाने बोल रहे थे क्योंकि उसने एक कैदी को कई दिनों तक आइसोलेशन सेल में रखा था, जहां ना कोई रोशनी थी ना ही कोई बात करने के लिए था। वहां इतने दिन रहने के बाद उस कैदी को मार भी रहम लगने लगी थी क्योंकि मार खाने के बाद बात करने उसके पास कोई मौजूद तो होता था।
साथ ही वो अपने डिमांड में कैदियों के लिए कम से कम दो हफ्तों में एक पर्सनल विजिट चाहते थे। मलामांद्रे को लग रहा था जुआन ने मर्डर्स अपनी वाइफ की वजह से किए थे, क्योंकि उसकी वाइफ का किसी और के साथ अफेयर चल रहा होगा। लेकिन जुआन बताता है उसने मर्डर्स अपनी वाइफ की वजह से नहीं किए। अब मलामांद्रे अपनी अगली डिमांड बताता है, उन्हें एक डॉक्टर चाहिए, क्योंकि जेल के डॉक्टर कैदियों की बीमारी को ठीक करने की बजाय और ज्यादा बढ़ा देते हैं। रिलेचेस उन्हें मोराव नाम के कैदी के बारे में बताता है जिसे ब्रेन ट्यूमर हुआ था। वो हमेशा अपने सेल में दर्द से चिल्लाता रहता, लेकिन किसी ने उसकी मदद नहीं की। डॉक्टर ने ट्यूमर उसके मरने के बाद निकाला था, क्योंकि मोरोवा ने सेल नंबर 211 में ही अपनी नस काट कर खुदकुशी कर ली थी। मतलब ये वही आदमी था जिसे मूवी की शुरुआत में हमने सुसाइड करते हुए देखा था। दूसरी तरफ अलमांजा गोंजालेस नाम के कैदी से निगोशिएशन करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन गोंजालेस उसे कोई भी होशियारी करने से मना करता है और उसे जेल के अंदर आकर बात करने कहता है। अलमांजा को किसी दूसरी जगह बात करनी थी, लेकिन वो उसे उन लोगों के बीच जेल के अंदर ही बुलाता है। अंदर आने के लिए अलमांजा उन्हें कैमरे का कवर हटाने कहता है ताकि बाहर से उसे ऑफिसर्स देख सके। वो उनसे पंद्रह मिनट में मिलने वाला था। गार्ड सीसीटीवी कैमरा से देखते हैं जुआन मलामांद्रे के साथ खड़ा है। कैमरा टर्न करने पर उन्हें दिखाई देता है अपाचे और टेचुला एक सेल के बाहर निगरानी कर रहे हैं, जिससे ऑफिसर्स अंदाजा लगाते हैं वो तीनों हॉस्टेजेस उसी सेल में बंद हो गए, लेकिन इस बारे में कोई शोर नहीं था। इधर मलामांद्रे जुआन से उसकी बीवी का नाम पूछता है। जुआन उसे अपनी वाइफ का नाम बताता है। वो बताता है उसकी बीवी प्रेग्नेंट है। इस तरफ टेचुला निगरानी करते समय मलामांद्रे और जुआन की तरफ देख रहा था। जुआन मलामांद्रे को बताता है जिसका उसने मर्डर किया था वो एक ड्रग डीलर था जो उसके भाई को ड्रग बेचता था। यहाँ पता चलता है मलामांद्रे जुआन पर काफी भरोसा करने लगा है, लेकिन टेचुला को ये सब पसंद नहीं आ रहा था कि एक नया लड़का मलामांद्रे का इतना खास बन गया। इसलिए टेचुला अपाचे से जुआन के बारे में पता लगाने कहता है। तभी अलमांजा जेल के अंदर आता है। मलामांद्रे जुआन से अलमांजा की तलाशी लेने कहता है। तलाशी लेते समय जुआन अलमांजा के कान में बता देता है हॉस्टेजेस बाथरूम में है। पहले मलामांद्रे अलमांजा की हाइट का मजाक उड़ाता है, फिर मलामांद्रे के कहने पर जुआन अलमांजा को डिमांड का पेपर देता है। अलमांजा कहता है इन डिमांड को मानने के लिए उसे मिनिस्ट्री से बात करनी होगी, लेकिन पहले उसे हॉस्टेजेस को देखना है। लेकिन मलामांद्रे साफ मना कर देता है और अलमांजा को वापस जाने कहता है। जाने से पहले मलामांद्रे उसे सभी कैदियों के लिए सी फूड और ड्रिंक भिजवाने कहता है, लेकिन अलमांजा इस बारे में साफ जवाब नहीं देता और कहता है वो देखेगा वो क्या कर सकता है। उसकी ये बात सुनकर मलामांद्रे को गुस्सा आ जाता है, क्योंकि पुलिस वाले हमेशा ऐसे ही बात को टालते हैं और कैदियों को सहना पड़ता है। फिर मलामांद्रे उससे कहता है कि जुआन को उसकी वाइफ से बात करनी है। अलमांजा उसकी बात मान जाता है और जुआन को उसकी बीवी से बात कराने उसे अपने साथ चलने कहता है। कैमरे में जुआन को बाहर आता देख गार्ड खुश हो रहे थे। दोनों गेट के पास पहुंचे ही थे, लेकिन तभी अचानक जेल के अंदर से किसी के चिल्लाने की आवाज आती है। तभी मलामांद्रे उन्हें रोक लेता है और अलमांजा की गर्दन पर चाकू रखता है। साथ ही वो जुआन को अंदर जाकर देखने कहता है। जुआन जल्दी से जाकर देखता है। यह पता चलता है एल्विश नाम के कैदी ने किसी दूसरे कैदी का खून कर दिया। अब कंट्रोल रूम से गार्ड्स ये सब देख रहे थे। वो मरे हुए आदमी की फोटो उन तीनों हॉस्टेजेस की शक्ल से मैच करके देखते हैं। उन्हें लगता है ये उन तीनों में से ही एक है।
इसीलिए वो स्वाट टीम को अंदर जाने का ऑर्डर देते हैं। लेकिन मौके की नजाकत देखते हुए जुआन उन हॉस्टेजेस को कैमरा के सामने लाने जल्दी से बाथरूम की तरफ जाता है, जहां उसे रिलेचेस और बाकी कैदी रोकते हैं, लेकिन वो किसी तरह उन हॉस्टेजेस को कैमरा के सामने लाकर खड़ा कर देता है। उन तीनों को जिंदा देखकर स्वाट टीम मिशन अबॉर्ट कर देती है। स्वाट टीम के पीछे हटते ही जुआन बाकी कैदियों के नजर में हीरो बन चुका था, लेकिन मला मांद्रे के वहां आने पर जूलियन उसे आगे कर देता है। सभी कैदियों ने मला मांद्रे और जूलियन को उठा लिया था, लेकिन मला मांद्रे जुआन से कहता है अगली बार जुआन ने उससे बिना पूछे कुछ किया तो वो उसे मार देगा। दूसरी तरफ अलमांजा जेल से बाहर आ चुका था और मीडिया में झूठी खबर फैल गई थी कि ईटीए के एक मेंबर का जेल में ही खून हो चुका है। वार्डन फोन पर किसी को समझा रहा था ईटीए के तीनों मेंबर जिंदा है। यही न्यूज एलिना भी एक कैफे में बैठकर सुन रही थी। जेल में एक कैदी की मौत की खबर सुनकर वो जुआन को कॉल करती है। इस तरफ उतरीला जेल के कैदी को बुरी तरह टॉर्चर करके उससे पूछताछ कर रहा था कि मला मांद्रे को ईटीए मेंबर के बारे में कैसे पता चला। वो कैदी इतना चिल्ला रहा था कि उसकी आवाज बाहर तक आ रही थी। उसे देखकर समझ में आता है उतरीला को लोगों को टॉर्चर करना बहुत पसंद है। अरमांडो उस कैदी की आवाज सुनकर उतरीला को थोड़ी नरमी बरतने कहता है, लेकिन उतरीला जो कि उस कैदी से एक भी शब्द नहीं उगलवा पाया था वो नहीं रुकता। आखिर में वो उतरीला को बता देता है कि बोरेगो नाम के नाई ने मला मांद्रे को इन्फॉर्मेशन दी थी। उतरीला के वहां से बाहर आने पर अरमांडो कहता है वो उसकी रिपोर्ट करेगा, लेकिन उस कैदी को टॉर्चर करने पर उतरीला को कोई पछतावा नहीं था। उसके लिए एक कैदी सिर्फ एक कैदी था, इंसान नहीं। अब वार्डन ऑफिस से अरमांडो के लिए बुलावा आता है। दरअसल वहां घबराई हुई एलिना ने फोन किया था। एलिना जुआन से बात न होने के कारण बहुत परेशान थी, लेकिन अरमांडो उसे किसी तरह समझाकर घर जाने कहता है। लेकिन एलिना अरमांडो की बातों से समझ चुकी थी कि कुछ तो गड़बड़ जरूर है। इस तरफ मला मांद्रे ईटीए मेंबर के पास खाना लेकर जाता है। मतलब पुलिस ने कैदियों की सी फूड और ड्रिंक वाली डिमांड मान ली थी, लेकिन उन ईटीए मेंबर में से एक आदमी उन झींगों को फेंक देता है। वो कहता है अगर उन लोगों ने उन्हें हाथ भी लगाया तो उनके पूरे परिवार को मरवा दिया जाएगा। लेकिन मला मांद्रे की कोई फैमिली थी ही नहीं, इसीलिए वो उनसे नहीं डरता। वो उन ईटीए मेंबर को तीन से चार घंटों तक शांत रहने कहता है। दूसरी तरफ एलिना गाड़ी चलाते हुए जुआन के साथ अपना फ्लैशबैक याद कर रही थी। दरअसल आज वो जुआन को जेल जाने से रोक रही थी, लेकिन अपना इंप्रेशन जमाने के लिए जुआन एक दिन पहले जेल जाना चाहता था। जेल में खाना खाते हुए मला मांद्रे अपने साथियों के साथ हंसी मजाक कर रहा था, लेकिन तभी वहाँ एलविश नाम का कैदी आता है। अब टेबल पर पड़े झींगे को प्लेट में इकट्ठा करके मला मांद्रे एलविश की टेबल की तरफ जाता है, लेकिन वो वॉकी टॉकी टेबल पर ही भूल गया था, जिसे जुआन देख रहा था, लेकिन उसे अपाचे देख रहा था। मला मांद्रे प्लेट लेकर एलविश के पास पहुंचता है। पहले तो मला मांद्रे उससे थोड़ा मजाक करता है, लेकिन फिर उसके मुंह में झींगे ठूसते हुए उसे मारने लगता है, क्योंकि उसने कुछ देर पहले दूसरे कैदी का खून किया था और उसकी वजह से स्वाट टीम अंदर आने वाली थी। इस तरफ जुआन वॉकी टॉकी लेकर अपने सेल में आता है। दूसरी तरफ सारे कैदी टीवी में न्यूज देखकर बहुत खुश हो रहे थे, क्योंकि उनके जैसा ही दूसरे जेल में भी विरोध शुरू हो गया है। वो टीवी को बाहर लॉबी में लेकर आते हैं। इस तरफ जुआन का अलमांजा के साथ कांटेक्ट होता है। वो बताता है हॉस्टेज सेल नंबर दो सौ में है। साथ ही वो उनसे एलिना के बारे में पूछता है। अल्मांजो उसे बताता है, एलिना बिल्कुल ठीक है। उन्होंने एलिना को बता दिया है, वो भी बिल्कुल ठीक है। लॉबी में कैदी टीवी पर अपने परिवार वालों को जेल के बाहर देखकर खुश हो रहे थे। दूसरी तरफ जुआन पुलिस से आगे का प्लान पूछता है, लेकिन गवर्नमेंट के साथ एग्रीमेंट के कारण पुलिस एटीए मेंबर की जान को जोखिम में नहीं डाल सकती, इसीलिए पुलिस के पास अभी कोई प्लान नहीं है। वही जेल के बाहर स्थिति लगातार खराब हो रही थी। तभी अचानक मला मांद्रे को वॉकी टॉकी की याद आती है। वो वॉकी टॉकी के बारे में टेचुला से पूछता है। इस तरफ वॉकी टॉकी पर अल्मांजा जुआन को बता रहा था, ईटीए मेंबर की जान जोखिम में होने पर ही वो जेल में एंट्री करेंगे। जुआन उनसे ये सब खत्म करने के लिए कैदियों की डिमांड मानने कहता है, लेकिन अल्मांजा कहता है अगर आज उन्होंने उनकी डिमांड पूरी कर दी तो आगे जाकर हर जेल में ऐसा ही विद्रोह शुरू हो जाएगा। अब मलामांद्रे उस वॉकी टॉकी को ढूंढ ही रहा था, तभी जुआन उसे वॉकी टॉकी लाकर देता है और मलामांद्रे को वॉकी टॉकी संभाल कर रखने कहता है, लेकिन उसे सेल से निकलते हुए अपाचे देख रहा था। वो जुआन की इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए अपनी सेल में छुपाए फोन से जेल के स्टाफ को कॉल करके जुआन के बारे में पता लगाने कहता है। वही जेल के बाहर लोगों के साथ एलिना भी पहुंच गई थी। वो एक गार्ड से जुआन के बारे में पूछती है। वो उसे बताती है उसकी अरमांडो से बात हुई थी। दूसरी तरफ अरमांडो उस नई बोरेगो के पास पहुंचता है। उसे उतरीला ने बुरी तरह पीटा था। उसे बोरिलो से पता चलता है उसने उतरीला के बाल लगभग आठ दिन पहले काटे थे। ये सुनकर अरमांडो समझ जाता है कि उतरीला ने ही अपने बाल काटते समय ईटीए मेंबर वाली बात बोरिगो को बताई थी और बोरिगो ने ये बात मलामांद्रे को बताई, ये जाने बगैर कि इस इंफॉर्मेशन का अंजाम क्या हो सकता है। इसीलिए बोरिगो का मुंह बंद करने के लिए उतरीला ने उसे बहुत पीटा था। अरमांडो ये बात अल्मांजो को बताता है। अल्मांजो को ये सुनकर बहुत गुस्सा आता है क्योंकि अपने दस यूरोज बचाने के लिए उतरीला बाल काटने बाहर नहीं गया और ये सब कहीं ना कहीं उसकी ही लापरवाही का नतीजा है, क्योंकि दूसरी जेल में एक गार्ड और एक ईटीए मेंबर का खून हो चुका है। वही जेल के बाहर लोगों का प्रोटेस्ट बढ़ता ही जा रहा था। पुलिस वाले लगातार उन लोगों से वापस जाने बोल रहे थे। इसी बीच वहां से एक एम्बुलेंस को जाता देख सारी भीड़ उस एम्बुलेंस की तरफ भागती है। वह पुलिस पर पथराव भी शुरू हो जाता है। उन्हीं पत्थर में से एक उतरीला के पास आकर गिरता है। ये देखकर उतरीला सिचुएशन को कंट्रोल करने के लिए दो और गार्ड को बुलवाता है। बाहर लोगों ने एम्बुलेंस को घेर लिया था। ये सब अफरा तफरी सारे कैदी टीवी पर देख रहे थे। मला मांद्रे इस बारे में एलमांजा से बात करता है। इसी बीच अपाचे जुआन की इंफॉर्मेशन निकाल रहा था। वो जुआन को इनडायरेक्टली कहता है उसे सब पता चल गया है। जुआन उससे कहता है ये बात वो मला मांद्रे को बताए, लेकिन अपाचे कहता है वो हर इंसान को बचने का एक मौका देता है या फिर बदले में उसे कुछ चाहिए रहता है। अब बाहर वो लोग एम्बुलेंस को रोक कर उसमें से किसी को बाहर निकालते हैं। तभी एलिना के पेट में दर्द भी शुरू हो जाता है। तभी उतरीला बिना किसी की परमिशन से लोगों पर लाठी चार्ज कर देता है। तभी जुआन एलिना को टीवी पर देखता है। वो मलामांद्रे से वॉकी टॉकी लेता है और अल्मांजा को एलिना के बारे में बताता है। अल्मांजा तुरंत गार्ड को वापस आने और साथ में टीवी का सिग्नल काटने कहता है और तभी टीवी का सिग्नल कट जाता है। बाहर कुछ गार्ड्स अब भी लोगों को पीट रहे थे। तभी एक गार्ड प्रेग्नेंट एलिना के सिर पर मारता है और उसके गिरने पर उसके पेट पर भी डंडा मार देता है, लेकिन उसे देखते ही वो वहां से भाग जाता है। लेकिन उसकी ये हरकत न्यूज कैमरा में रिकॉर्ड हो गई थी। एलिना को बेहोशी में जुआन के साथ बिताए पल याद आ रहे थे। अब एलिना हॉस्पिटल में एडमिट थी।
अब रात भी हो चुकी थी। मला मांद्रे अलमांजा से टीवी सिग्नल के बारे में पूछता है। अलमांजा बहाने बनाने लगता है। मला मांद्रे उससे आधे घंटे में बाहर घायल हुए लोगों की लिस्ट मांगता है। साथ ही वो अलमांजा से जुआन की वाइफ के बारे में पूछता है। अलमांजा उसे बताता है एलिना एकदम ठीक है। अब जुआन अलमांजा से बात करता है। अलमांजा उसे बताता है एलिना को प्रिस्क्रिप्शन के लिए उन्होंने हॉस्पिटल में एडमिट करवाया है, लेकिन जुआन को एलिना से बात करनी थी, लेकिन अलमांजा बहाना बनाकर जुआन को मना कर देता है। अब जुआन एलिना से मिलना चाहता था। इस बात पर अलमांजा उसे अपने साथ चलने कहता है, क्योंकि उन्हें किसी भी तरह जुआन को जेल से बाहर निकालना था। लेकिन मला मांद्रे इस बात पर राजी नहीं होता, क्योंकि सिर्फ जुआन के नहीं बाकी लोगों के परिवार वाले भी जख्मी हुए हैं। अलमांजा बहुत परेशान था कि वो जुआन को कैसे बताए एलिना के साथ क्या हुआ है। अब जुआन अपने सेल में रेडियो के सिग्नल ढूंढने की कोशिश कर रहा होता है। इतने में वहाँ अपाचे आता है। वो बताता है पुलिस वालों ने सारे सिग्नल जैमर्स की मदद से ब्लॉक कर दिए हैं। जुआन को शक हो गया था कि बाहर कुछ ऐसा हुआ है जो ऑफिसर उससे छुपा रहे हैं। अपाचे उसे ताना मारते हुए कहता है वो जाकर वॉकी टॉकी का इस्तेमाल करके पुलिस वालों से बात कर ले। अब अपाचे जुआन की गर्दन पकड़कर मला मांद्रे के सामने उसकी पोल खोलने की धमकी देता है, लेकिन जुआन भी उसे धमकी देता है कि वो मला मांद्रे को बता देगा कि अपाचे ने सेल नंबर 233 में रखी गन की जानकारी पुलिस को दी थी, मतलब अपाचे ही पुलिस का मुखबिर है। ये सुनकर अपाचे ठंडा पड़ जाता है। अब जुआन अपाचे से एक डील करता है। वो पता लगाए बाहर क्या हुआ है और वो अपाचे को वो नोट दे देगा जिसमें उसने पुलिस वालों को जानकारी दी थी, ताकि वो उस सबूत को खत्म कर सके। दूसरी तरफ उत्तरीला टीवी पर न्यूज देख रहा था। टीवी पर एलिना की ही न्यूज चल रही थी। इस बात की सफाई में उत्तरीला वार्डन से कहता है उसे कैसे पता होगा एलिना वहाँ थी, लेकिन इस हरकत के लिए उत्तरीला को सस्पेंड कर दिया गया था। जेल के अंदर मला मांद्रे जुआन को समझा रहा था कि अगर वो जेल में थोड़ी चालाकी से रहे तो सात साल में ही रिहा हो सकता है, लेकिन सात साल बाद उसका बच्चा उसे पहचानेगा नहीं। अगर वो जुआन की जगह होता तो एलिना को कभी जेल में बच्चे को लाने नहीं देता। साथ ही उसे बाहर हुए इंसिडेंट के बारे में कम सोचने कहता है। वो जुआन को बताता है उसका भी एक बच्चा है, लेकिन उसने अपने बच्चे को कभी देखा नहीं। मला मांद्रे की बातें सुनकर जुआन को थोड़ा ठीक महसूस होता है। तभी तेचुला मला मांद्रे को पुलिस की भेजी घायलों की लिस्ट देता है, जिसमें बस चार लोगों के नाम थे। मला मांद्रे समझ जाता है अलमांजा ने उन्हें गलत लिस्ट भेजी है। पुलिस की इस हरकत से मला मांद्रे का दिमाग खराब हो गया था। वो उन ईटीए मेंबर को मारने एक कमरे में लेकर आता है, लेकिन जब जुआन को यह पता चलता है वो मला मांद्रे को रोकने की कोशिश करता है, क्योंकि उसे पता था पुलिस सिर्फ ईटीए मेंबर की वजह से ही रुकी हुई है। अगर उसने ईटीए के इस मेंबर को मार दिया तो स्वाट टीम अंदर आ जाएगी, लेकिन मला मांद्रे और उसके साथी रुकने तैयार नहीं होते। तब जुआन पुलिस को वार्निंग देने के लिए उस आदमी का कान काटने का आइडिया देता है। ये बात सुनकर मला मांद्रे रुक जाता है। मला मांद्रे को देखकर टेचुला समझ गया था उसे जुआन का आइडिया पसंद आया है, इसीलिए गुस्से में वो जुआन को ही उस ईटीए मेंबर का कान काटने कहता है और उसके हाथ में एक ब्लेड पकड़ा देता है। अब जुआन किसी तरह दिल पर पत्थर रखकर उस ईटीए मेंबर का कान काटता है।
अगले सीन में वो कान एक मैसेज की तरह पुलिस के पास पहुंचता है। दूसरी तरफ जुआन वॉश बेसिन में अपने हाथ धो रहा था। वो अपने आप को शीशे में देखकर सोचता है वो क्या बन गया है। ना तो वो पूरी तरह पुलिस गार्ड है, ना ही पूरी तरह एक कैदी। तभी रिलेचेस उसे बुलाने आता है। जुआन अपने सेल्फ डिफेंस के लिए बेसिन का टूटा हुआ टुकड़ा एज ए हथियार अपनी जेब में रख लेता है। जुआन मलामांद्रे के पास पहुंचता है, जहां बाकी लोग बहुत सीरियस खड़े थे। पहले तो जुआन को लगता है अपाचे ने सभी को उसके बारे में बता दिया, लेकिन मलामांद्रे बताता है अपाचे ने बाहर हुए दंगे के बारे में पता लगाया, जिसमें 20 लोग घायल हुए, उनमें से 7 लोग अभी भी हॉस्पिटल में हैं, जिसमें से भी कुछ लोगों की कंडीशन सीरियस है, जिसमें से एक एलिना भी है। अपाचे उसे अपने मोबाइल में एक वीडियो दिखाता है जिसमें एक गार्ड एलिना को पीट रहा था। वो गार्ड और कोई नहीं बल्कि उतरीला है, जिसे लोग ओल्ड बीच कहते हैं। उतरीला को लोगों को पीटने में बहुत मजा आता है। ये देखकर जुआन दुखी होने के साथ बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाता है। वो फौरन उतरीला को बुलवाता है। सस्पेंड होने के बाद उतरीला जेल से जा रहा था, लेकिन तभी एक गार्ड उसे बुलाने आता है क्योंकि उसे ऊपर बुलाया गया है। अगले सीन में अलमांजा उतरीला को जेल में ले जा रहा था। दरअसल अब कैदियों को अलमांजा पर यकीन नहीं है, इसीलिए निगोशिएशन करने उन्होंने उतरीला को बुलाया है। उतरीला अरमांडो को भेजने कहता है क्योंकि अब अरमांडो ही जेल का नया चीफ है, लेकिन मलामांद्रे ने उतरीला की ही डिमांड की है क्योंकि वो किसी ऐसे आदमी के साथ बात करना चाहते हैं जिसे वो जानते हैं, लेकिन उन्हें पता नहीं था जुआन को एलिना के बारे में पता चल चुका है। अब उतरीला जेल के अंदर मलामांद्रे के सामने पहुंचता है। मलामांद्रे उतरीला के साथ सिगरेट जलाता है, लेकिन मलामांद्रे उसकी कमर पर हथियार रखकर उसे चुपचाप नीचे चलने कहता है। ये सब सारे पुलिस ऑफिसर कैमरा की मदद से देख रहे थे। वहां से सारे कैदी भी गायब थे। ये देखकर वो समझ जाते हैं ये एक ट्रैप है। अब कंट्रोल रूम में मौजूद सारे ऑफिसर्स पैनिक होने लगते हैं। इधर मलामांद्रे उतरीला को लेकर बेसमेंट में पहुंचता है, जहां बाकी कैदी जुआन के साथ उसका इंतजार कर रहे थे। मलामांद्रे उससे कहता है बाहर उसने जिन लोगों पर हमला किया उनमें जुआन की पत्नी भी थी। उतरीला जुआन को सफाई देता है उसने एलिना को देखा नहीं था, ये सब बस एक एक्सीडेंट था, लेकिन एलिना को मारने के बाद उतरीला उसे छोड़कर भाग गया था। इस बात का उतरीला के पास कोई जवाब नहीं था। तब जुआन उसे मारना शुरू कर देता है, लेकिन मलामांद्रे उसे रोकता है और उतरीला से एलिना की हालत के बारे में पूछता है, लेकिन उतरीला कोई साफ जवाब नहीं देता। अब मलामांद्रे जुआन को वॉकी टॉकी देकर एलेना से बात करने कहता है। अगर ऑफिसर उसकी बात एलेना से नहीं करवाते तब वो उतरीला को यही मार देंगे। अब वॉकी टॉकी पर जुआन अरमांडो से बात करता है। उसे एलिना से बात करनी थी, लेकिन अरमांडो उसे बाहर आकर बात करने बोल रहा था, लेकिन मलामांद्रे ने उसे बाहर जाने मना कर दिया है। लेकिन अरमांडो से बात करते समय जुआन समझ जाता है कुछ तो गलत हुआ है। तब अरमांडो बड़ी मुश्किल से उसे बताता है उन्हें थोड़ी देर पहले ही पता चला है उसकी बीवी एलिना मर चुकी है और एलिना के साथ उसका बच्चा भी मर चुका है।
एलिना की मौत की खबर सुनकर जुआन बुरी तरह रोने लगता है, क्योंकि उसका सब कुछ खत्म हो चुका था। उसे रोता हुआ देख मलामांद्रे बाकी कैदियों को उतरीला को मारने का इशारा करता है। सभी कैदी उतरीला को पीटने लगते हैं, लेकिन मार खाते समय उतरीला सबको बता देता है, जुआन भी एक गार्ड है, उसने उन सब कैदियों को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। लेकिन तब जुआन गुस्से में उसके पास जाकर बेसिन के टुकड़े से उतरीला का गला काट देता है, जिससे उतरीला वही मर जाता है। ये देखकर सब हैरान रह जाते हैं। अब जुआन ऑफिशियली एक मुजरिम बन चुका था। हमें जुआन का फ्लैशबैक दिखाया जाता है। यहाँ पता चलता है जुआन गार्ड बनने से पहले एक बुचड़ खाने में काम करता था। शायद इसीलिए वो कान या गला काटने में इतना माहिर है। वो उस समय एलिना के साथ एक क्वालिटी टाइम बिता रहा था, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जुआन बेल्ट की मदद से खुद को फांसी लगाने की कोशिश करता है, लेकिन बेल्ट टूट जाता है। वो लगातार रोए जा रहा था क्योंकि उसके पास जीने की कोई वजह नहीं बची। रोते हुए वो दीवार पर बनी एंग्रोविंग देखता है, जो सेल नंबर 211 के पिछले कैदी ने मरने से पहले बनाई थी। अगले सीन में एक न्यूज़ सुनाई पड़ती है, जिसमें इस दंगे के विरोध में ईटीए ने एक कार में ब्लास्ट किया था। इस तरफ़ तेचुला को लग रहा था उतरीला सच बोल रहा था और जुआन भी एक गार्ड है, लेकिन मलामांद्रे को ऐसा नहीं लगता, क्योंकि जुआन ने उतरीला की गर्दन बिल्कुल किसी क्रिमिनल की तरह काटी थी। अब दूसरा आदमी निगोशिएशन करने जेल में आता है, उसे प्रेसिडेंट ऑफ़िस से भेजा गया था। वो ऑफिसर मलामांद्रे से उनकी शर्तों के बारे में बात कर ही रहा था, लेकिन तभी वह जुआन उतरीला की लाश लेकर पहुँचता है और कहता है उतरीला को उसी ने मारा है। साथ ही उस ऑफिसर को अल्टीमेटम देता है, सरकार उनकी मांगे मान ले, वरना स्वाट टीम के पहुँचने से पहले वो उन तीनों ईटीए मेंबर को भी इसी तरह मार देंगे। मलामांद्रे जुआन को बताता है, सरकार उनकी शर्तें मानने तैयार है, लेकिन जुआन को उन पर भरोसा नहीं था। वह एलिना की बात निकलती है। जुआन बताता है, उसने खुद को मारने की कोशिश की, लेकिन वो अकेला नहीं है जिसने इस जेल में खुदकुशी करने की कोशिश की है। सेल नंबर 211 का पिछला कैदी तड़प तड़प कर मरा था। जुआन उन सबको झूठा कहता है। वो लोग हालात संभालने के लिए बस उन्हें तसल्ली दे रहे हैं। अब इसका एक ही रास्ता है, उन्हें कैदियों की मांगे टीवी पर लाइव माननी होगी, ताकि पूरी दुनिया को पता चले सरकार ने उनसे क्या वादा किया था। इस बात पर सभी कैदी जुआन को चेयर करने लगते हैं। जुआन सरकार को उनकी शर्त मानने बस एक घंटे का समय देता है। इस बात पर मलामांद्रे भी जुआन के साथ था। अगले सीन में मलामांद्रे जुआन को धमका रहा था, क्योंकि जुआन को उसने अकेले हीरो बनने से मना किया था। लेकिन जुआन मलामांद्रे को समझाता है, सिचुएशन अब उनके कंट्रोल में है। तभी इतना हाई गवर्नमेंट ऑफिसर उनसे बात करने आया था। जुआन कहता है, सबके सामने मलामांद्रे ने उसका सपोर्ट किया है, अब वो अपनी बात से पीछे नहीं हट सकता। मलामांद्रे अपनी ज़ुबान का पक्का था, इसीलिए वो पीछे नहीं हटेगा। अब मलामांद्रे तेचुला से तीनों हॉस्टेजेस को सेल नंबर 225 में ले जाने कहता है। तभी वॉकी टॉकी पर अलमांजा मलामांद्रे से कोई दूसरा रास्ता निकालने कहता है। वो मलामांद्रे को उसी स्ट्रिप पर बुलवाता है। वहाँ एक फ़ाइल पड़ी थी जिसमें जुआन के गार्ड होने का सबूत था, लेकिन मलामांद्रे को उस पर भरोसा नहीं होता। लेकिन अलमांजा उसे बताता है, जुआन एलिना की मौत से पहले उनका साथ दे रहा था, लेकिन अब वो एलिना की मौत का बदला उनसे लेना चाहता है। अलमांजा मलामांद्रे को एक ऑफ़र देता है, अगर मलामांद्रे उनका साथ देता है तो उसे जेल से एक साल के अंदर ही रिहा कर दिया जाएगा।
थोड़ी देर बाद मला मांद्रे कोकेन लेते समय इस बारे में टेचुला और अपाचे से बात कर रहा था। टेचुला और अपाचे जुआन को एक गद्दार बता रहे थे जिसने उन सबको धोखा दिया है, लेकिन मला मांद्रे बताता है चाहे जुआन ने उन्हें धोखा दिया हो लेकिन फिलहाल वो बिल्कुल सही है। सिस्टम अब डर गया है, उन्हें जुआन का ही रास्ता अपनाना होगा। फिलहाल अपाचे मला मांद्रे के सामने कुछ नहीं बोलता, लेकिन वो कुछ आदमियों के साथ हथियार इकट्ठा करने लगता है। इस तरफ जुआन अपनी सेल में बैठा था, दूसरी तरफ उस ईटीए मेंबर का खून बहुत बह गया था जिसका उन्होंने कान काटा है। उनमें से एक उनकी मदद करने कहता है, लेकिन उन्हें गार्ड कर रहा रिलेचेस उसकी बात पर ध्यान नहीं देता। फिर मला मांद्रे तेचुला के साथ जुआन के पास आता है। अभी दो घंटे पूरे होने में दस मिनट बचे थे। जुआन उनसे दस मिनट इंतजार करने कहता है। दूसरी तरफ पुलिस वालों को उन ईटीए मेंबर की लोकेशन पता चल गई थी कि वो अभी सेल नंबर दो सौ पच्चीस में है। स्वाट टीम अंदर आने का प्लान बना रही थी। इस तरफ मला मांद्रे जुआन के पास बैठकर उसकी हिम्मत की तारीफ करता है कि कैसे उसने सारे कैदियों के सामने खुद को भी एक कैदी साबित किया। जुआन को समझ में आता है मला मांद्रे को पता चल गया है वो एक गार्ड था। मला मांद्रे अपनी जेब से चाकू निकालकर जुआन को बताता है पुलिस वालों ने उसे जुआन को मारने का एक ऑफर दिया था, लेकिन उसने पुलिस वालों को मना कर दिया। मला मांद्रे वो चाकू जुआन को देकर कहता है दोनों वही करेंगे जैसा उनके बीच तय हुआ था। वो दुआ करे कुछ गड़बड़ होने पर ऑफिसर उसे मार दे, वरना वो जुआन को मार देगा, क्योंकि मला मांद्रे धोखेबाज को माफ नहीं करता। तभी एक कैदी बताता है टीवी शुरू हो गया। सभी कैदी टीवी देख रहे थे। न्यूज चैनल पर अनाउंस हो रहा था कि डीडीएस को खत्म कर दिया गया और उन कैदियों की मांगे मान ली गई है। लेकिन तभी अपाचे अपने कुछ आदमियों के साथ उन हॉस्टेजेस को गार्ड कर रहे कैदियों को मार देता है और बाहर से भी स्वाट टीम अंदर स्मोक बम फायर करने लगती है। जुआन जल्दी से मला मांद्रे को उन हॉस्टेजेस को मारने कहता है। पूरी जेल में अफरा तफरी मच गई थी। स्वाट टीम छत से आने की तैयारी कर रही थी। जुआन और मला मांद्रे ऊपर की तरफ जा रहे थे, लेकिन तभी जुआन की पीठ में उस मस्कट गन से चलाया हुआ चाकू आकर लगता है। उसे अपाचे ने मारा था। दरअसल अपाचे ने ही पुलिस को बताया था वो हॉस्टेजेस किस कमरे में है और जो डील उन्होंने मला मांद्रे को ऑफर की थी वही डील उन्होंने अपाचे के साथ की, जिसे अपाचे आसानी से मान गया। मला मांद्रे जुआन की पीठ से चाकू निकालने की कोशिश करता है, लेकिन निकाल नहीं पाता। वो जुआन से आंखें खुली रखने कहता है, लेकिन तभी एक गोली मला मांद्रे के चेहरे पर आकर लगती है। वो गोली भी अपाचे ने ही चलाई थी। अब मला मांद्रे अपाचे के पास जा रहा था, लेकिन अपाचे उसे एक और गोली मार देता है। अगले ही पल स्वाट टीम भी छत तोड़कर अंदर आ जाती है और कुछ समय बाद सब शांत होता है। अब अगले सीन में सब खत्म हो चुका था। पुलिस ने जेल पर कंट्रोल कर लिया था। वहां से घायलों को हॉस्पिटल भेजा जा रहा था और डेड बॉडीज को पैक करके रखा जा रहा था। उन लाशों के बीच अरमांडो जुआन को पहचान लेता है, लेकिन मला मांद्रे अभी तक जिंदा था। वैसे तो ये सब होना नहीं चाहिए था, लेकिन फाइनल रिजल्ट को एक सक्सेस माना जा सकता है। ये पूरी कहानी अरमांडो किसी इन्वेस्टिगेशन कमेटी को बता रहा था। वो उन्हें बताता है कहानी वहां से बदल गई जब उन्हें पता चला मला मांद्रे के साथी ही उसके सबसे बड़े दुश्मन है। आखिर में मला मांद्रे को हॉस्पिटल ले जाया जा रहा था, तब वो अपाचे को घूर कर देखता है।
मतलब मलामांद्रे उसे छोड़ेगा नहीं। एंड में अरमांडो को इस बात का अफसोस था कि वो जुआन को बचा नहीं पाए, इसके लिए वो खुद को कभी माफ नहीं कर पाएगा। अरमांडो सेल नंबर 211 में जाता है जहां उसे जुआन की वेडिंग रिंग मिलती है। अगर वो हिम्मत करके जुआन को सही समय पर बाहर ले जाता तो शायद एलेना, उसका बच्चा और खुद जुआन भी जिंदा होता। और यही ये मूवी भी एंड होती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे comment करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये video पसंद आया हो तो इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही मूवीज़ के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.